नमस्कार दोस्तों, वाईटी मनोज कुमार की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम जानने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स, जो चंद्र ग्रहण लगने वाला है 8 नवंबर 2022 को, इसमें क्या-क्या चीज़ को बरतनी चाहिए, साथ ही साथ प्रेग्नेंट महिलाएं जो है किस किस चीज़ों की ध्यान देना चाहिए, और साथ ही साथ यही जानेंगे फ्रेंड्स कि किस किस राशि ऐसे होंगे जहां पर महालक्ष्मी की कृपा बरस सकती है, आप धनवान हो सकते हैं और आपको पुराने खबरें, पुराने कुछ काम किए हो जिसका रिजल्ट नहीं मिल रहा है, चाहे वो आपकी स्टडी क्षेत्र में हो, चाहे आपकी ऑफिस काम का लेकर हो, चाहे वो आपकी प्रमोशन को लेकर हो, वो सारे चीज़ आज की इस टॉपिक में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ और कुछ पॉइंट हम बात करेंगे यहाँ पर चंद्र ग्रहण जो कि 8 नवंबर 2022 को लगने जा रहा है, साल की सबसे बड़ा और आखिरी चंद्र ग्रहण आप इसको बता सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम कवर करेंगे टाइम क्या रहेगा, कितने बजे से शुरू होगा चंद्र ग्रहण, आपके शहर में चंद्र ग्रहण का समय क्या रह सकता है वो भी जानेंगे। उसके बाद इस सारे राशियों में क्या-क्या बदलाव आ सकता है उसके बारे में जानेंगे। उसके बाद ये जानेंगे चंद्र ग्रहण में क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, चंद्र ग्रहण पर गर्भवती महिला बरतना चाहिए सावधानियां, उसके बारे में बात करेंगे। साथ साथ ये जानेंगे कि हमारे देश भारत के अलावा और कौन सी ऐसे देश है जहां पर इस चंद्र ग्रहण की अपडेट देखने को मिल सकता है, क्या ये हमारे देश भारत के लिए सही है, गलत है, आखिरकार इसके पीछे रीजन क्या है, वो सारे डिटेल आज की इस टॉपिक में चर्चा करेंगे और साथ ही साथ जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार इसके पीछे रीज़न क्या है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देरी ना करके वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स शुरू करने से पहले फ्रेंड्स यदि आप हमारी इस वीडियो को एफबी पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो ज़रूर फ्रेंड्स आप हमारी पेज को लाइक और फॉलो कर सकते हैं। यदि आप इस वीडियो को यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हैं तो ज़रूर फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ओके कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे कि हम बात कर रहे थे चंद्र ग्रहण 2022 जो कि 8 नवंबर को लगने वाला है, इसमें क्या-क्या अपडेट रहेगा फ्रेंड्स, जैसे हमने बताया आपको वो सारे चीज़ वन बाय वन अभी हम कवर करेंगे। तो पहले फ्रेंड्स जो बात आता है, यदि हम बात करेंगे चंद्र ग्रहण पर जो न्यू अपडेट साथ आ रहा है फ्रेंड्स और अपडेट हो रहा है वाईटी मनोज कुमार की यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड देखिए पहले जो अपडेट रहेगा यहाँ पर चंद्र ग्रहण 2022 8 नवंबर को लगने जा रहा है जो कि साल का आखिरी चंद्र ग्रहण रहेगा। तो इसमें बता दूं फ्रेंड्स जो टाइमिंग रहेगा यहाँ पे पहले तो सूतकाल की हम बात करेंगे। चंद्र ग्रहण यानी कि जो कि lunar eclipse है 2022, यहाँ पर सूतकाल टाइम के हम बताएंगे फ्रेंड्स। पहले 8 नवंबर मंगलवार को देश और दुनिया में साल 2022 का आखिर ग्रहण देखने को मिलेगा। यह ग्रहण पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा जो कि 15 दिन की अंतराल पर यह दूसरा ग्रहण होगा। इसके पहले फ्रेंड्स यदि हम बात करेंगे बीते 25 अक्टूबर को साल का आखिरी सूर्य ग्रहण लगा था। भारत में इस चंद्र ग्रहण को देखा जा सकता है। यदि मैं बात करूं फ्रेंड्स इसके कारण, देखिए यहाँ पर 25 अक्टूबर की यदि हम बात करेंगे फ्रेंड्स साल का आखिरी सूर्य ग्रहण लगा था। अब यहाँ पे भारत में इस चंद्र ग्रहण को देखा जा सकता है जिसके कारण ग्रहण का सूतक काल यदि हम बात करेंगे मान्य होगा और चंद्र ग्रहण में सूतक काल ग्रहण के शुरू होने से 9 घंटा पहले लगने वाला है। तो इसमें क्या-क्या अपडेट रहेगा वो भी आज हम इस टॉपिक में चर्चा करेंगे। तो जैसे मैंने बताया फ्रेंड्स यहाँ पे 9 घंटा पहले लगने हैं तो भारत में यदि हम बात करेंगे पूर्व स्तर राज्यों की पूर्ण चंद्र ग्रहण दिखाई देगा और भारत के अलावा आठ, यदि हम बात करेंगे आठ नवंबर को लगने वाला चंद्र ग्रहण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, एशिया और फिलीपींस जैसे कंट्री में दिखाई देगा। यह चंद्र ग्रहण कार्तिक पूर्णिमा पर देव दीपावली के तिथि पर लगने वाला जा रहा है, जिसमें आपको बता दें कि 25 अक्टूबर को लगने वाला जो आखिर सूर्य ग्रहण भी दिवाली के अगले दिन पर कार्तिक अमावस्या तिथि पर लगना था। यहाँ पर भारत यह चंद्रग्रहण शाम होते ही दिखाई देने लगेगा। यह जानने की कि 8 नवंबर को लगने वाला चंद्रग्रहण से सावधानी सभी जानकारी के बारे में आज हम बात करेंगे। क्या क्या सावधानी बरतना चाहिए, किस किस राशि के लिए शुभ और अशुभ रहेगा, क्या क्या अपडेट रहेगा और किस किस राशि को माँ लक्ष्मी धन बरसात कर सकते हैं और क्या आपका इसमें कोई फ्यूचर दिखाई दे रहा है, वो सारे डिटेल आइए आज की इस टॉपिक में चर्चा करते हैं। पहले भारत में कितने बजे से शुरू होगा चंद्रग्रहण, जो फास्ट अपडेट था फ्रेंड्स। यहाँ पे चंद्रग्रहण की जो हम बात करेंगे 8 नवंबर सोमवार, देखिए यहाँ पर 8 नवंबर सोमवार 2022 से बाद चंद्रग्रहण का समय हम बता दें पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से छः बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा चंद्रग्रहण का समय। 8 नवंबर शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट पर ये अपडेट हो जाएगा। उसके बाद यदि हम बात करेंगे कार्तिक माह की पूर्णिमा तिथि पर लगने वाला यह साल 2022 का दूसरा चंद्रग्रहण होगा और 15 दिन के पहले साल की आखिरी सूर्य ग्रहण दिवाली के अगले दिन कार्तिक अमावस्या का दिन पड़ा था। यहाँ पर बता दूं 8 नवंबर को चंद्रग्रहण शुरू होने से जब अपडेट रहेगा ये पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट में और छः बजकर उन्नीस मिनट, यहाँ पर पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से होगी और इसका जो समापन होगा वो छः बजकर उन्नीस मिनट पर होगा। तो यहाँ पर और एक अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, आपकी शहर में चंद्र ग्रहण का समय। देखिए हर एक सिटी में अलग अलग टाइमिंग यहाँ पे अपडेट है। यदि बात करूँ पहले दिल्ली की तो पाँच बजकर अट्ठाईस से लेके स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद यदि हम बात करेंगे अमृतसर पाँच बजकर बत्तीस मिनट, भोपाल पाँच बजकर छत्तीस, जयपुर पाँच बजकर सैंतीस, मुंबई छः बजकर एक मिनट में, रायपुर में पाँच बजकर इक्कीस मिनट में। उसके बाद यदि हम बात करेंगे उदयपुर में पाँच बजकर उनचास, उसके बाद हम बात करेंगे नए शिमला की बात करेंगे पाँच बजकर बीस मिनट में, पटना में पाँच बजे ही ये आपको दिखाई देगा फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स न्यू अपडेट आ रहा है इस राशि और नक्षत्र में लगा चंद्र ग्रहण। देखिए यदि फ्रेंड्स आप राशि और नक्षत्र की बात करेंगे, यदि आप इसको मानते हैं तो यहाँ पर यदि हम बात करेंगे राशि और नक्षत्र की ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से, जो कि ज्योतिष गणना के मुताबिक साल का यह चंद्र ग्रहण 8 नवंबर 2022 के मेष राशि और यदि हम बात करें यहाँ पर भरणी नक्षत्र में लग्न की यदि हम बात करेंगे मेष राशि के सभी ग्रह मंगल होते हैं और इस दिन यह तीसरी भाग में बकरी अवस्था में हो सकती है। इसके अलावा चंद्रमा राहु के साथ मौजूद होगी और सूर्य, केतु, शुक्र और बुध के साथ नित्यंत होगा। तो देवगुरु बृहस्पति यदि हम बात करेंगे यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति अपने स्वत में यहाँ पे अपडेट किए हैं कि यहाँ पर शनिदेव भी अपने स्वर्ग के साथ मकर विराजमान रह सकते हैं। यदि हम राशि की बात करेंगे ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से तो ये एक बड़ा अपडेट हो सकता है। तो यहाँ पर न्यू अपडेट और एक आ रहा है यहाँ पर भारत में कहाँ कहाँ दिखाई देगा चंद्रग्रहण। देखिए फ्रेंड्स जैसे मैं बता रहा हूँ ये दे मतलब हमारी यदि बात करेंगे इस साल की आखिरी चंद्र ग्रहण रहेगा। और यहाँ पर मैं सेम बता रहा हूँ कि दिवाली के बाद अब कार्तिक पूर्णिमा पर भी चंद्र ग्रहण दिखाई देने दिखाई दिया जाएगा और 15 दिन के अंतराल पर यह दूसरा ग्रहण होगा। भारत में इसको पूर्ण चंद्र ग्रहण दिखाया जा सकता है यदि मैं बात करूं, जो कि 8 नवंबर को अपडेट होगा। देश में यह दिखाई जाएगा पूर्ण चंद्र ग्रहण। यदि की बात करेंगे तो यहाँ पर कुछ कुछ सिटी है, शहर है यहाँ पर भारत में 8 नवंबर को सेम यदि मैं बात करूँ आपको सेम अपडेट रहेगा, दुनिया की सेम ये रहेगा जीरो आठ नवंबर को दक्षिण पश्चिमी यूरोप और अफ्रीका में ग्रहण दिखाई देगी। उसके बाद यदि बात करूँ दुनिया में यह दिखाई जा सकता है पूर्ण चंद्र ग्रहण एशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, उत्तरी पूर्व यूरोप, उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका की अध्यक्ष में देश की साल की और आखिरी चंद्र ग्रहण दिखाई जा सकता है फ्रेंड्स। तो ये एक अपने आप में बड़े अपडेट है। चंद्र ग्रहण का सूतक काल कितने बजे से होगी, जो कि एक बड़ा प्रश्न है जो हमारे व्यूअर्स से वो काफ़ी क्वेश्चन कहते हैं कि जो मेन जो सूतक काल है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर वैदिक ज्योतिष गणना के अनुसार सूर्य ग्रहण होने पर सूतक काल ग्रहण की शुरू हो जाता है, जो कि बारह घंटा पहले, जबकि चंद्र ग्रहण होने पर नौ घंटा पहले ही मतलब पहले से ही सूतक शुरू हो जाता है। यदि हम बात करेंगे धार्मिक मान्यों की जो अनुसार ग्रहण पर सूतक काल की शुभ नहीं माना जाता है। इस सिचुएशन पे सूतक काल में दौरान पूजा पाठ और शुभ कार्य वर्जित होता है, यानी कि वर्जित होता है। आठ नवंबर को सुबह छः बजकर उनचालीस मिनट से सूतक काल आरंभ होगा हो जाएगा और जहाँ की ग्रहण की परिसमाप्ति के साथ खत्म हो सकता है। यदि हम यहाँ पे बात करेंगे चंद्र ग्रहण में क्या करें और क्या ना करें, किस किस चीज़ों को देखना चाहिए। देखिए यदि मैं बात करूँ यहाँ पर आठ नवंबर की हम बात करेंगे, आज छः नवंबर है, ये अपलोड हो रहा है आप लोगों के साथ इस वीडियो। सात तारीख आपका सोमवार रहेगा, आठ नवंबर को मंगलवार रहेगा। कार्तिक पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इस कारण इसका सूतक काल यदि मान्य रखेंगे तो ये ग्रहण लगने से नौ घंटा पहले से सूतक काल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यदि आपको मैं बता दूं, यहाँ पर सूतक काल शुरू होने से पहले आप आपकी खाने पीने में पानी में तुलसी का पत्ता, तुलसी तुलसी का जो पत्र है उसको आप उपयोग कर सकते हैं, जो कि शुभ माना जाता है यहाँ पर। तो यहाँ पर सूतक काल लग जाएगा। यदि हम बात करेंगे यहाँ पर पूजा पाठ, धार्मिक अनुष्ठान और शुभ काम नहीं किया जाएगा। मंदिर के यदि हम बात करेंगे मंदिर के पट बंद हो जाएंगे। ग्रहण में ना खाना पकाया जा सकता है, ना ही खाना खा जाता है, खाना खाना चाहिए। ग्रहण के दौरान मंत्र का जप और ग्रहण के बाद गंगा जल सिंचन करना चाहिए घर की कोने कोने में। चंद्र ग्रहण में क्या ना करें, यहाँ पर यदि मैं बात करूँ चंद्र ग्रहण के दौरान कभी भी कोई शुभ काम या देवा देवी की पूजा नहीं किया जा सकता है। चंद्र ग्रहण के दौरान भोजन किया नहीं जा सकता है, ना भोजन का पकाना जरूरी है। चंद्र ग्रहण के दौरान गर्भवती गर्भवती महिला है, जो प्रेग्नेंट महिला है, यहाँ पर ग्रहण को देखना नहीं चाहिए। यदि मैं ज्योतिष शास्त्र की बात करूँ, चंद्र ग्रहण के दौरान तुलसी समेत अन्य पेड़ों को, पौधे को छूना नहीं चाहिए। उसके बाद न्यू अपडेट आ रहा है चंद्र ग्रहण में क्या करना चाहिए। यदि मैं बात करूँ ग्रहण शुरू होने से पहले यानी सूतक काल प्रभावी होने पर पहले ही खाना पीना चाहिए। उसके बाद यदि मैं बात करूँ यहाँ पर ग्रहण के दौरान अपने देवा देवी को पूजा नहीं करना चाहिए, मंत्र का जप करना चाहिए और घर में रहना चाहिए, ना घर से बाहर निकलना चाहिए। फ्रेंड्स, बट यहाँ पर बात है कि कितने लोग इस चीज़ को मानते हैं और कुछ कुछ लोग इस चीज़ों को नहीं मानते, तो हर एक का ओपिनियन अलग है। और एक सामने बट न्यू पॉइंट की बात करेंगे, चंद्र ग्रहण पर गर्भवती महिलाओं बरतना चाहिए ये सावधानी। देखिए फ्रेंड्स, यदि मैं बात करूँ धार्मिक समन्वय के अनुसार गर्भवती महिलाओं की ग्रहण के दौरान विशेष सावधान बरतना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को ना कि ग्रहण देखना चाहिए और ना ही ग्रहण के दौरान घर से बाहर जाना चाहिए। ग्रहण के दौरान से अगर गर्भवती महिलाएं सूर्य पराग देखती है या फिर बाहर निकलती है तो गर्भ में पले रहे नवजात शिशु पर नकारात्मक असर पड़ सकता है। ज्योतिष की नजरिया से यदि हम ग्रहण के समय में सूर्य और चंद्रमा पर बुरी ग्रह यदि हम बात करें राहु केतु का प्रभाव सबसे ज़्यादा होता है। इस कारण से बच्चे की कुंडली में अन्य ग्रहों से संबंधित कोई ना कोई दोष हो सकता है। तो ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाएं बाहर जाने से बचें। गर्भवती महिलाएं को सूर्य ग्रहण नहीं देखना चाहिए। गर्भवती महिलाएं ग्रहण शुरू होने से पहले और ख़त्म होने के बाद अपने ऊपर ध्यान रखें और एक जगह में रुके रहे। यदि मैं बात करूँ अवसान करें। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला कोई भी नुकीले चीज़ का प्रयोग करने से बचना चाहिए और ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं से अपने आप में मंत्र जप करें और यदि मैं बात करूँ यहाँ पर महालक्ष्मी का मंत्र जप करें तो अच्छा है। तो फ्रेंड्स, जो जो चीज़ें हम लोगों ने आज कवर किए, क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, गर्भवती महिलाओं के लिए क्या सही है, क्या गलत है, वो सारे अपडेट ऑलरेडी हम लोगों ने कवर कर चुके हैं। बट हाँ, सेकेंड अपडेट जो है फ्रेंड्स, किस किस राशि के लिए सही रहेगा, गलत रहेगा, किस किस राशि के लिए न्यू अपडेट शुभ समाचार आ सकता है, वो हम कवर करेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए फ्रेंड्स।